नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि गुजरात के आदिवासी बहुल छोटा उदयपुर जिले के बोडली शहर में केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah ने आज राहुल गांधी के वायनाड और Raebareli लोकसभा सीटों से चुनाव लड़ने पर कटाक्ष किया। इस दौरान उन्होंने Congress पर जमकर निशाना साधा तो साथ ही साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi के 400 पार के लक्ष्य को पूरा करने के लिए आम जनता से जो है उनसे पूछा जो है उनसे पूछा भी, उनका समर्थन भी मांगा। उन्होंने दावा किया कि Congress नेता Raebareli से भारी अंतर से हारे, यानी राहुल गांधी की बात कर रहे थे वो। जनसभा को संबोधित करते हुए AmitShah ने विपक्षी इंडी गुट पर कुछ राज्यों में दलित, आदिवासी और पिछड़े वर्गों के लिए निर्धारित कोटे को मुसलमानों को देकर लूटने का आरोप तक लगा दिया। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी जब अमेठी से चुनाव हार गए तो वायनाड चले गए। जब उन्हें एहसास हो गया कि वो इस बार वायनाड से हार जाएँगे, इसलिए अमेठी के बजाय Raebareli से अब चुनाव लड़ रहे हैं। AmitShah ने आगे कहा कि 2019 के लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी ने अमेठी और वायनाड सीटों से चुनाव लड़ा था। जहां उन्होंने वायनाड से जीत हासिल की तो वहीं वह केंद्रीय मंत्री smriti irani से अमेठी सीट हार गए। गृह मंत्री ने आगे कहा, राहुल बाबा मेरी सलाह माने, समस्या आपके साथ है, सीटों को लेकर नहीं है। आप Raebareli से भी भारी अंतर से हारेंगे, अगर आप भाग भी जाएंगे तो लोग आपको ढूंढ लेंगे। उन्होंने आगे कहा कि राहुल बाबा एंड कंपनी यह झूठ फैला रही हैं कि अगर प्रधानमंत्री Narendra Modi एक और कार्यकाल जीतेंगे तो आरक्षण खत्म कर देंगे। AmitShah ने कहा कि राहुल बाबा Modi के पास 2014 और 2019 में पूर्ण बहुमत था, लेकिन उन्होंने अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण को कभी नहीं छुआ। ये Modi की गारंटी है कि जब तक BJP सत्ता में है कोई भी इसे छू नहीं सकता है। केंद्रीय मंत्री ने इस दौरान आरोप लगाया कि यह इंडी गुट ही था जिसने कुछ राज्यों में दलित, आदिवासी और पिछड़े वर्गों के लिए निर्धारित कोटा मुसलमानों को देकर लूट लिया। केंद्रीय मंत्री ने आरोप लगाया कि इंडी गठबंधन ने दलित, आदिवासियों और पिछड़ों के आरक्षण पर डाका डाला और कई राज्यों में इसमें मुस्लिमों को भी शामिल कर दिया। उल्लेखनीय है कि Congress शासित कर्नाटक में सरकार ने राज्य के सभी मुसलमानों को ओबीसी वर्ग के आरक्षण में शामिल किया है। प्रधानमंत्री Modi ने भी यह मुद्दा उठाया था और Congress सरकार पर जमकर निशाना जो है साधा था। अब आप समझ सकते हैं कि यह मुद्दा इतना ज्यादा जरूरी क्यों है और किस लिए वजह से इस मुद्दे को लेकर जो है खींचतान चल रही है। इसी बीच जिस तरीके से गृह मंत्री AmitShah द्वारा इस पूरे मामले को लेकर बयानबाजी की गई और क्या कुछ जो है इस दौरान गृह मंत्री AmitShah कहते नजर आए, जरा एक बार आप खुद सुनिए।
Modi जी ने तो एक ही बार ट्राई किया और चंद्रयान लॉन्च हो गया। ये राहुल बाबा नाम के यान को सोनिया जी 20 बार लॉन्च कर चुकी है, मगर लॉन्चिंग इनकी सफल नहीं हुई है। और आज 21वीं बार फिर से अमेठी से भागकर Raebareli में पर्चा डाला। अरे राहुल बाबा, मैं यहां से Raebareli का परिणाम बता देता हूं। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी दिनेश प्रताप सिंह के सामने आप Raebareli से प्रचंड बहुमत से हारने जा रहे हैं। मेरी बात लिख
અને ત્યાં આપણો તિરંગો ફરકાયો. આ સોનિયાબેને રાહુલ નામનું એક યાન વીસ વીસ વાર લોન્ચ કર્યું, કાલે એકવીસમી વાર લોન્ચ કરે છે, પણ ફરી વાર ફેલ જવાનું. વીસ વીસ વાર આ રાહુલ યાન લોન્ચ કર્યું, પણ એકે વાર ઉતર્યું નહીં, ફરી વાર ફેલ જવાનું. રાહુલ બાબા અમેઠીથી હાર્યા એટલે વાયનાડ ભાગ્યા. આ વખતે વાયનાડમાં બિયા એટલે Raebareli લઈ ગયા. આ રાહુલ બાબા બિચારા કન્ફ્યુઝ, કઈ સીટ લડવી? ઘડીકમાં વાયનાડ, ઘડીકમાં અમેઠી, ઘડીકમાં Raebareli. રાહુલ બાબા, હું એક સલાહ આપું તમને, પ્રોબ્લેમ સીટનો નથી, પ્રોબ્લેમ તમારામાં જે મેળ નહીં પડે ગમે ત્યાં જશો તો. એ ભાઈઓ બહેનો, મારી વાત લખીને રાખો, Raebareliમાંથી પણ રાહુલ ગાંધી પ્રચંડ બહુમતથી હારી ભારતીય જનતા પાર્ટીનું કમળ ત્યાં આગળ ખીલવાનું છે.
तो जैसा कि आपने साफ तौर पर सुना, यहाँ पर गृह मंत्री AmitShah जो है साफ और स्पष्ट शब्दों में कहते नजर आए कि जो गलती है वो सीट में नहीं, जो परेशानी है वो सीट में नहीं, दिक्कत आपके साथ है। उन्होंने कहा कि लोकसभा जो है राहुल बाबा, लोकसभा सीट में समस्या नहीं, समस्या जो है वो आप में है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि Congress पर एससी, एसटी और ओबीसी के निर्धारित आरक्षण पर डाका डालने का आरोप लगाया। जनसभा में राहुल गांधी ने कहा, राहुल गांधी ने कहा था कि भाइयों और बहनों, ये Congress पार्टी राहुल गांधी के नेतृत्व में चुनाव लड़ रही है और इसके नेता राहुल बाबा हैं। ये गृह मंत्री AmitShah कह रहे थे। उन्होंने कहा कि वो अमेठी से हार गए तो वायनाड चले गए, अब वो वायनाड से हारने वाले हैं तो अमेठी की बजाय Raebareli भाग कर आ गए। राहुल बाबा, आपको मेरी एक सलाह है, समस्या सीट नहीं है, समस्या आप में है। गृह मंत्री AmitShah यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि Raebareli में भी आप भारी वोटों से हारेंगे, अगर आप भाग भी जाएंगे तो भी लोग जो है आपको ढूंढ निकालेंगे। गृह मंत्री AmitShah ने कहा, भाइयों और बहनों, एक एक वर्ष सत्ता का बंटवारा करने वाले वो India अलायंस घमंडिया गठबंधन क्या देश को सुरक्षित रख सकेगा? उन्होंने आगे कहा, कोरोना जैसी आफत आए तो क्या देश को बचा सकेगा? कश्मीर से आतंकवाद का सफाया क्या कर सकेगा? आता जो है आदिवासियों का कल्याण क्या कर सकेगा? इन लोगों को केवल झूठ बोलना आता है और ये झूठ की राजनीति जो है करते हैं। AmitShah ने कहा, ये राहुल बाबा एंड कंपनी कह रहे हैं कि Modi आएंगे तो आरक्षण वापस ले रहे हैं, कह रहे हैं कि हमने 400 पार का नारा आरक्षण वापस लेने के लिए दिया है। अरे राहुल बाबा, कोई अच्छा सलाहकार तो रखो।
मैं बता दूं कि 2014 से Modi जी के पास पूर्ण बहुमत है, लेकिन कभी भी उन्होंने S C, S T, OBC का आरक्षण हटाने का काम जो है नहीं किया है। उन्होंने कहा कि S C, S T, OBC आरक्षण पर अगर किसी ने डाका डाला, अगर किसी ने लूट मचाई तो इंडी अलायंस है। कर्नाटक में इनकी सरकार बनी तो इन लोगों ने अपना चार प्रतिशत आरक्षण मुसलमानों को दे दिया। आंध्र प्रदेश में इनकी सरकार आई तो पांच प्रतिशत आरक्षण मुसलमानों को दे दिया। ये तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, आरक्षण पर डाका इन्होंने डाला और आरोप Narendra Modi साहब पर लगा रहे हैं। मैं आज आदिवासी भाई बहनों को स्पष्ट करना चाहता हूं, जब तक भाजपा है तब तक उनके आरक्षण को कोई हाथ तक नहीं लगा सकता है। बता दें कि छोटा उदयपुर की लोकसभा सीट अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित है और इस सीट से भाजपा इस बार चुना जो इस बार जो है जशुभाई राठवा को जो है उन्होंने मौका दिया है। जशुभाई राठवा को आपको बता दें कि जो है अपना उम्मीदवार बनाया है और इससे पहले दो हज़ार उन्नीस में गीताबेन राठवा सांसद जो है चुनी गई थी। यह एक आदिवासी बहुल सीट है जहां आदिवासी राठवा मतदाताओं की संख्या सबसे ज्यादा अधिक है। यही वजह है कि प्रमुख दल यहां से राठवा प्रत्याशी को मैदान में उतारते हैं और BJP द्वारा भी यही किया गया। और इस बार इस तरह से जिस तरीके से आपको बता दें कि राहुल गांधी जो है वो अपनी सीट छोड़ रहे थे, पहले smriti irani से कह रहे थे कि अमेठी से smriti irani थी, अमेठी से वो डर गए तो अमेठी से वायनाड को चले गए। उसके बाद कहा जा रहा था कि वायनाड से भी वो भाग गए क्योंकि उन्हें पता था कि वायनाड में भी हार जाएंगे, फिर वो Raebareli चले गए। इस चीज को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi समेत BJP के कई सारे नेताओं ने राहुल गांधी को जमकर घेरा। प्रधानमंत्री ने तो यह भी कहा कि अब मैं कहता हूं डरो मत, भागो मत, लड़ो, लेकिन राहुल गांधी तो भाग खड़े हुए हैं। वहीं BJP के भी नेताओं ने भी राहुल गांधी पर डरने की बात जो है कई काफी कुछ जो है उन्होंने भी तंज कसा और बातें कही। अब गृह मंत्री AmitShah ने भी जमकर जो है उन्हें लताड़ लगाई, कही है कि तंज कसा और ये कहा कि दिक्कत किसी लोकसभा सीट में नहीं, लेकिन दिक्कत और समस्या जो है वो राहुल बाबा में है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला ये बड़े विस्तार से बताया है कि यह पूरा मामला क्या है, किस तरीके से गृह मंत्री AmitShah द्वारा जो है राहुल गांधी पर तंज कसा गया, क्या कुछ कहते नजर आए गृह मंत्री AmitShah. ऐसे में अब इस पूरे मामले पर अब आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।